इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Droxyl 500 टैबलेट एक एंटीबायोटिक दवा है जो आपके शरीर में बैक्टीरिया से होने वाले संक्रमण के इलाज के लिए उपयोग की जाती है। यह गले, कान, मूत्र मार्ग, त्वचा और सॉफ्ट टिश्यूज़ के इन्फेक्शंस में असरदार है। यह बैक्टीरिया को मारता है, जिसमें आपके लक्षणों को बेहतर बनाने में और इन्फेक्शन के इलाज में मदद मिलती है। Droxyl 500 टैबलेट खाने के साथ या बिना खाना खाए भी लिया जा सकता है। डॉक्टर द्वारा निर्धारित शेड्यूल के अनुसार आपको नियमित रूप से समान अंतराल पर इसे लेना चाहिए। इसे रोज एक ही समय पर लेने से आपको इसे लेना याद रहेगा। डोज इस बात पर निर्भर करेगी कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं, लेकिन आपको अपने डॉक्टर द्वारा बताए गए अनुसार इस एंटीबायोटिक का कोर्स हमेशा पूरा करना चाहिए। जब तक आप पूरा न कर लें, तब तक इसे लेना बंद न करें, भले ही आपको बेहतर महसूस होने लगा हो। अगर आप इसे समय से पहले लेना बंद करते हैं तो कुछ बैक्टीरिया जीवित रह सकते हैं और इन्फेक्शन वापस आ सकता है। यह फ्लू या सामान्य सर्दी जैसे वायरल संक्रमण के लिए काम नहीं करेगा। ज़रूरत न होने पर भी एंटीबायोटिक का इस्तेमाल करने से यह भविष्य में होने वाले संक्रमण के लिए कम प्रभावी हो सकता है। इस दवा के सबसे आम साइड इफ़ेक्ट में रैश, उल्टी, पेट में दर्द, मिचली आना और डायरिया, दस्त शामिल हैं। ये आमतौर पर हल्के हैं, लेकिन अगर वे आपको परेशान करते हैं या कुछ दिनों से अधिक समय तक रहते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। इसका उपयोग करने से पहले अगर आपको किसी भी एंटीबायोटिक से एलर्जी है या किडनी या लिवर संबंधी कोई समस्या हो तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। आपको अपने डॉक्टर को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि उन पर इस दवा का असर पड़ सकता है या वे इस पर असर डाल सकती हैं। गर्भवती और स्तनपान करने वाली माताओं को इसका करने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर आप और ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें, जिससे आपको भविष्य में और ऐसी वीडियो देखने को मिलती रहे। धन्यवाद।